ओके। सभी प्यारे दोस्तों को गुड इवनिंग। मैं आपका दोस्त अंकित चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पे। आशा करता हूं कि आप सभी बेहतरीन जबरदस्त जिंदाबाद होंगे। तो कैसे हैं आप सभी? जल्दी से एक बार सभी प्यारे दोस्त क्लास से जुड़ेंगे, फिर स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। बहुत अच्छे मलिक साहब हैं, पी एन टू मेहता, बहुत अच्छे। तो एक बार सभी प्यारे साथी जल्दी से क्लास से जुड़ेंगे, फिर स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को। तो कैसे हैं सभी? गुड इवनिंग सभी प्यारे बच्चों को। बहुत अच्छे ललित, गजब एकदम। तो सभी प्यारे बच्चे, जैसा कि आप जानते हैं, रोज शाम सात बजे आपके SSC MTS के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आदर्श बैच प्रैक्टिस सेट सीरीज के अंतर्गत मैं लेके आता हूं आपके लिए जीएस के एक बेहतरीन से क्वेश्चंस का कलेक्शन। तो सभी बच्चे लास्ट में अपना आंसर करके जरूर बताएं कि आज आपने कितने क्वेश्चंस को ठीक किया है। तो एक बार जल्दी से सभी बच्चे हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो आ जाओ सभी। पहले क्वेश्चन की बात करूं बच्चे, फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है काला सागर किस महासागर में स्थित है? तो कैसे हैं आप लोग? <laughs> बिल्कुल बिल्कुल अमन कुरैशी जी। तो एक बार बताएंगे सभी प्यारे बच्चे करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी का आंसर आना चाहिए। काला सागर किस महासागर का हिस्सा है? देखो अगर मैं बात करूं बेटा, पांच महासागर हैं दुनिया में, पांच पृथ्वी पर, दुनिया का मतलब हमारी पृथ्वी, और पैसे से आप याद कर सकते हो इनका क्रम बड़े से छोटे में, पैसा, ठीक है ना भाई, पैसा पैसा, यानी कि प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है, प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है। इसके बाद अटलांटिक का नंबर आता है, अटलांटिक ओशियन। इसके बाद में प्यारे बच्चे बात करूं आपसे इंडियन ओशियन, हिंद महासागर तीसरा, तीसरे नंबर पे आता है। ये एग्जाम में पूछा गया है एक बार कि हिंद महासागर दुनिया में कौन से नंबर पे, तो तीसरे पे। दक्षिणी महासागर साउदर्न ओशियन बच्चे आपका किस नंबर पे आता है? चौथे नंबर पे। और पांचवे पे आता है अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, अटलांटिक ओशियन। बात क्लियर? तो ये तो हो गया क्रम। अगर मैं बात करूं प्रशांत महासागर के अंदर बेटा एक गर्त है, ट्रेंच, एक गड्ढा है जिसे बोलते हैं मेरियाना ट्रेंच, मेरियाना गर्त। तो मेरियाना गर्त बच्चे पैसिफिक ओशियन में है और पैसिफिक ओशियन सबसे बड़ा और गहरा महासागर भी है। अब ये पूछ रहा है कि काला सागर किसका हिस्सा है? सर दर्द कर रहा है बेटा, सर दर्द की दवाई भी है मेरे पास, टेंशन ना लो। अब देखो यहां देखोगे आप काला सागर दिखाई देगा आपको, ये है ब्लैक सी, काला सागर। ये है बच्चे सी ऑफ अजोब, अजोब सागर, ये अजोब सागर है बेटा काला सागर के ऊपर। इधर जाओगे यहां प्यारे बच्चे, ये है आपका सी ऑफ मरमरा, मरमरा सागर। और मरमरा सागर कनेक्ट होता है बेटा आपका भूमध्य सागर से, मेडिटेरियन सी से, भूमध्य सागर से। और बच्चे भूमध्य सागर जिब्राल्टर जलसंधि द्वारा किससे जुड़ता है? अटलांटिक ओशियन से। तो ये सभी किससे कनेक्ट हैं? अटलांटिक ओशियन से। ध्यान रखिएगा, तो ध्यान रखिएगा प्यारे बच्चे, काला सागर किसका भाग है? तो काला सागर अटलांटिक महासागर का भाग है। अटलांटिक महासागर एस आकार का है और ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है।
दूसरा सबसे बड़ा महासागर है, दूसरे नंबर पे आता है। इसी के भाग हैं। अगर आपसे पूछे कोई भूमध्य सागर किसका भाग है, मेडिटेरियन सी, तो भूमध्य सागर भी इसी का भाग है। अगर आपसे कोई बच्चे ये पूछ ले कि मरमरा सागर किसका भाग है, मरमरा, मरमरा सागर भी बेटा इसी का भाग है। अगर आपसे पूछे अजोव सागर किसका भाग है, एजोव शी, एजोव सागर भी इसी का पार्ट है, ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं बात करूं यहीं पर बच्चे एक सारगैसो सागर है, सारगैसो सागर, सारगैसो सागर, सारगैसो सागर किसका भाग है, तो सारगैसो सागर भी अटलांटिक महासागर में। अगर आपसे पूछे बच्चे बरमूडा त्रिकोण, बरमूडा ट्रायंगल जहां पर बेटा सब कुछ डूब जाता है, बरमूडा त्रिकोण जो रहस्य बना रहा वो भी नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में है। तो सारगैसो सागर जो अपनी वेजिटेशन के लिए फेमस है, वनस्पति के लिए प्रसिद्ध है, ये सभी किसके, अटलांटिक ओशियन के ही भाग हैं। और बेटा एक जलसंधि है जिसका नाम है बासफोरस जलसंधि, बासफोरस जलसंधि। तो बासफोरस जलसंधि किसको किससे कनेक्ट करती है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये बच्चे आपका काले सागर को, काला सागर यानी कि ब्लैक सी को, काला सागर को मरमरा सागर से जोड़ती है, काला सागर को मरमरा सागर से जोड़ती है बासफोरस जलसंधि। जिब्राल्टर जलसंधि भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। और बच्चे ध्यान रखना है, एक है प्यूर्टो रिको, प्यूर्टो रिको गर्त, अटलांटिक महासागर की सबसे गहरी गर्त कौन सी है? सबसे गहरी गर्त, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात एग्जाम में कई बार पूछी गई है, तो भैया ध्यान रखना है प्यूर्टो रिको गर्त, प्यूर्टो रिको गर्त बेटा कहां पड़ती है? अटलांटिक महासागर में, और इसकी गहराई लगभग 8376 मीटर है। कितनी बेटा? 8376 मीटर गहरी है। ये अटलांटिक ओशियन के अंदर है। मेरियाना ट्रेंच लगभग आपकी 11000 मीटर गहरी है, दुनिया की सबसे गहरी गर्त है। और सुडा गर्त बेटा, सुडा गर्त के बारे में आप सभी जानते हैं, ये हिंद महासागर की सबसे गहरी गर्त है, सुंडा गर्त। प्यूर्टो रिको बेटा कहां? अटलांटिक ओशियन की सबसे गहरी गर्त है। बेटा अंग्रेजी में भी यही बोलते हैं। अब मरमरा सागर है, सागर का नाम मरमरे की जगह डेड सी थोड़ी ना, डेड सी तो अलग है, वो मृत सागर है। ये अंग्रेजी में भी नाम सेम ही है, मेडिटेरियन सी हो गया, मरमरा सी हो गया, एजोव सी हो गया, सारगेसो सी हो गया, तो सेम है, याद रखिएगा। आगे बात करूं प्यारे बच्चे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपसे क्या कहता है? कहता है निम्नलिखित में से कौन सा प्रारूप संविधान प्रारूप समिति के सदस्य नहीं था जिसे 29 अगस्त 1947 को नियुक्त किया गया था?
आप सभी जानते हैं ड्राफ्ट कमेटी बोलते हैं प्रारूप समिति को, और इसके सात सदस्य थे बच्चे, सात सदस्य थे इसमें। और इस अध्यक्ष कौन थे बच्चे? अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है ना भाई, अंबेडकर जी इसके अध्यक्ष बनाए गए थे, अंबेडकर साहब, ठीक है ना जी। तो अंबेडकर जी इसके अध्यक्ष रहे। इसमें टोटल सात मेंबर थे। अब पूछ रहा है बेटा कि कौन सा आदमी ऐसा है जो प्रारूप समिति का मेंबर नहीं था। इसका गठन कब हुआ? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, तो एक बार सभी प्यारे बच्चों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। एमटीएस फोड़ना है बेटा तो फोड़ने के लिए पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े तो कोई चीज नहीं फूटती है, और निश्चित ही आप फोड़ के आओगे क्योंकि आपकी मेहनत में हम पूरा जी जान लगा देंगे बच्चों। तो बताएंगे एक बार सही आंसर क्या होगा। राजेंद्र प्रसाद बेटा, बिल्कुल राजेंद्र प्रसाद क्या थे बच्चे? भारत के पहले राष्ट्रपति रहे हैं राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति रहे हैं। साथ के साथ बच्चे संविधान के पहले जो संविधान सभा के अध्यक्ष बने थे वो कौन बने थे? देखो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अध्यक्ष थे, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, के एम मुंशी, ये सभी इसके सदस्य थे। आगे बात करूं, तीन तो ये हो गए, चौथे सदस्य हो जाएंगे कृष्णा स्वामी अय्यर, कृष्णा स्वामी, कृष्णा स्वामी अय्यर, कृष्णा स्वामी अय्यर भी बेटा इसके सदस्य रहे हैं ड्राफ्ट कमेटी के। पांचवें नंबर की बात करूं एन गोपाल स्वामी, एन गोपाल स्वामी भी बेटा इसके सदस्य रहे हैं। अगर मैं प्यारे बच्चे छठे नंबर की बात करूं आपसे, B L, B L Mitter, B L Mitter भी इसके सदस्य रहे हैं। और बच्चे सातवें नंबर की बात करूं आपसे, डीपी खैतान, डीपी खैतान साहब। तो ये टोटल मिला के सात लोग हो गए। कौन कौन? भीमराव अंबेडकर, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, के एम मुंशी, और ये कह रहा है कृष्णा स्वामी अय्यर, एन गोपाल स्वामी, बी एल मित्तल और बच्चे आपका डीपी खैतान। बात क्लियर? तो इनके नाम ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। कह रहा है आपसे मधुमक्खी की कितनी आंखें होती हैं? ये बच्चे क्वेश्चन सीजीएल, सीजीएल 2021 में पूछा गया है। सीजीएल 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। बताओगे मधुमक्खी की कितनी आंखें होती हैं बेटा? अब आप ये कहोगे गुरुजी मधुमक्खी की भी आंखें होती हैं? बेटा हाँ, छोटी सी है, कई बार डंक वंक मार देती है इधर उधर आपके, तो दिक्कत हो जाती है। बहुत सारे बच्चों के आंसर आने शुरू हो गए हैं। मधुमक्खी की कुछ कह रहे हैं दो आंख होती हैं, कुछ कह रहे हैं तीन आंख होती हैं। तो बताएंगे एक बार सभी प्यारे दोस्त, अगर मैं बात करूं यहां आपसे बच्चे, मधुमक्खी की कितनी आंख होती है बेटा? चार बता रहे हैं, पांच बता रहे हैं, तीन आंख होती हैं। चलो भाई, अगर मैं बात करूं बच्चे आपसे, यहां पर मधुमक्खी की पांच आंख होती हैं बेटा। कितनी होती हैं? पांच आंख। दो आंख जो होती हैं बच्चे वो बड़ी होती हैं, दो आंख बड़ी होती हैं और तीन आंख छोटी होती हैं। तीन आंख जो होती हैं बच्चे वो छोटी होती हैं। अगर मैं बात करूं इसके पैर कितने होते हैं मधुमक्खी के, तो बेटा पैर, पैर जो होते हैं इसके बच्चे छह होते हैं, छह पैर। और पंख कितने होते हैं बच्चे? पंख, पंख होते हैं चार इसके। कितने होते हैं? चार। अगर मैं बात करूं बच्चे यहां आपसे, मधुमक्खी पालन शहद के लिए किया जाता है और इसे बोलते हैं एपीकल्चर। तो एपीकल्चर क्या है? मधुमक्खी पालन है, ध्यान रखना है। बिहार का मुजफ्फरपुर जिला, ठीक है ना, बहुत प्रसिद्ध है मधुमक्खी पालन के लिए। आगे बात करूं बच्चे अगले प्रश्न की, हमें पता था सर, हाँ बेटा जिसे पता था बहुत अच्छी बात है, नहीं पता था तो पता कर लो, ये चीज इंपोर्टेंट है। निम्नलिखित में से व्यक्तियों में से किसका संबंध चटगांव सत्रागार छापे से था? विष्णु शरण दुबलिश या फिर अर्धेंदु दस्तीदार या फिर उन्मथनाथ गुप्ता, सची चंद्रनाथ बक्सी। क्या होगा करेक्ट आंसर जल्दी से? हाँ, अक्टूबर से दिसंबर के बीच में मधुमक्खी पालन ज्यादा किया जाता है। पीडीएफ बेटा मिल जाएगा बेटा, पी, पहले पीडीएफ भेज दें आपके पास, पीडीएफ भी मिल जाएगा मेरे दोस्त, परेशान मत हो। चलो बहुत अच्छे, गजब एकदम सभी बच्चों का आंसर आ रहा है। तो बेटा अगर मैं यहां बात करूं आपसे, ये जो शस्त्रागार चटगांव के मास्टर जी थे बच्चे, जिनका नाम था, जिनका नाम था सूर्य सेन। सूर्य सेन जो थे आपके, इन्होंने योजना बनाई थी, सूर्य सेन द्वारा योजना तैयार की गई थी। ब्रिटिश जो आपकी पुलिस है उनका क्या लूटना था? शस्त्रागार, जहां पर शस्त्र रखे जाते हैं, हथियार रखे जाते हैं। और बच्चे योजना कब सफल हुई? ये योजना अठारह अप्रैल, 18 अप्रैल 1930 में ये काम किया गया, शस्त्रागारों को लूटा गया। तो योजना बनाई तो थी बेटा आपके सूर्य सेन जी ने, लेकिन बच्चे इनमें से कौन आदमी ऐसा है? तो एक आदमी है जिसका नाम है गणेश घोष। गणेश घोष, तो गणेश घोष के बारे में भी पूछा जाता है। गणेश घोष का संबंध बेटा यही इसी शस्त्रागार लूट से है, और अर्धेंदु दस्तीदार का संबंध भी बच्चे इसी शस्त्रागार लूट से है। तो ये दोनों लोग भी इसी के साथ जुड़े हुए हैं। योजना बनाई गई थी मास्टर जी सूर्य सेन के द्वारा। बात समझ में आ रहा है? तो बंगाल के चटगांव में ये काम हुआ था, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो बी ऑप्शन बच्चे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बात करें अगले प्रश्न की, हरित जीडीपी जिसे ग्रीन जीडीपी को निम्नलिखित में से किस रूप में वर्णित किया जाता है?
देखो बेटा, आपने अभी तक मैंने आपको बताया कि जीडीपी क्या होता है, एक देश के बॉर्डर में एक साल में बनने वाला सामान ही जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद है। फिर मैंने आपको बताया एक होती है नॉमिनल जीडीपी, एक होती है रियल जीडीपी। नॉमिनल नाम मात्र की जीडीपी, एक होती है रियल जीडीपी जो स्टेबल प्राइस पर, पुराने रेट पर 2011-12 के जो हमारे आधार वर्ष है उसे आधार मानकर जब जीडीपी कैलकुलेट की जाए। एक मैंने आपको जीडीपी डिफ्लेटर बताया, जीडीपी डिफ्लेटर यानी कि जिसे जीडीपी अपस्फीति कारक कहते हैं, जो बच्चे जीडीपी पर महँगाई को बताता है। जब नॉमिनल जीडीपी को रियल जीडीपी से डिवाइड किया जाता है और 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो जीडीपी डिफ्लेटर निकल के आता है। आप बताएँगे प्यारे दोस्त कि भैया हरित जीडीपी क्या होती है, ग्रीन रंग की। बेटा जो सतत विकास, सतत विकास का मतलब है सस्टेनेबल डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए जीडीपी कैलकुलेट की जाती है, उसे बच्चे हरित जीडीपी कहते हैं। कि आप बेटा पर्यावरण के बारे में क्या सोच रहे हो, ठीक है ना, हमारे देश के पर्यावरण के बारे में क्या सोच रहे हो भाई आप। तो ये कह रहा है जीडीपी का वह प्रतिशत जो सरकार हरित पहल के लिए खर्च करती है, कतई गलत। पर्यावरणीय क्षति के समायोजन के बाद किसी देश की जीडीपी आपने कितना पर्यावरण को लॉस पहुंचाया है, यही बेटा आपकी ग्रीन जीडीपी होती है। मौद्रिक संदर्भ में वनों और अन्य प्राकृतिक संसाधनों के जीडीपी में योगदान, कोई भी चीज नहीं, नवीकरणीय स्रोत से कोई लेना देना नहीं। तो भैया ग्रीन जीडीपी का मतलब है कि बच्चे पर्यावरण के क्षति का समायोजन, कितना नुकसान पहुँचा है पर्यावरण का आपके उत्पादन से। तो बेटा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। एफडीआई का पूरा नाम क्या होता है, जल्दी से एक बार सभी प्यारे बच्चे बताएँगे। एफडीआई, देखो बच्चे अगर मैं बात करूँ यहाँ आपसे तो एफडीआई फॉरेन डेवलपमेंट नहीं, डेवलपमेंट नहीं होगा, ये कह रहा है विदेशी विकासात्मक। तो विदेशी निवेश दो प्रकार का होता है, इसे बोलते हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट। फॉरेन इन्वेस्टमेंट, जब कोई विदेश की कंपनी या विदेश का व्यक्ति भारत में निवेश करेगा तो वो भारत के लिए विदेशी निवेश है। और ये क्वेश्चन कई बार बना है। विदेशी निवेश दो तरीके का होता है, एक होता है बच्चे जिसे बोलते हैं एफडीआई, इसे बोलते हैं foreign direct investment, foreign direct investment, foreign direct investment. अगर किसी कंपनी का इन्वेस्टमेंट बेटा 10% या 10% से ज्यादा है तो उसे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। अगर किसी कंपनी में आप निवेश कर रहे हो और बाहर के हो, भारत की में, तो अगर आप 10% से कम निवेश कर रहे हो, कम निवेश कर रहे हो बच्चे, तो उसे एफपीआई बोला जाता है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। बात क्लियर है?
अगर कोई विदेशी कंपनी भारत में कोई नई कंपनी स्टार्ट करती है, नई कंपनी स्टार्ट करती है, नई कंपनी, नई यूनिट स्टार्ट करती है, जैसे एप्पल भारत में आके अपनी नई कंपनी खोले, तो प्यारे बच्चे उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट, ठीक है ना। तो ये भी ध्यान रखना है कि ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट क्या होता है। ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि कोई विदेश की कंपनी भारत में जब नई कंपनी स्थापित करती है। बात क्लियर? तो यहां क्या कह रहा है आपसे, एफडीआई का पूरा नाम है विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, जो कि 10% या 10% से ज्यादा किसी कंपनी के शेयर परचेज किए जाते हैं या कोई नई यूनिट स्थापित की जाती है तो वो एफडीआई के अंतर्गत आता है। 10% से कम बच्चे वो आपका एफपीआई, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। सबसे ज्यादा भारत में 2021-22 में जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट हुआ है, विदेशी निवेश हुआ है, कौन से देश ने किया है? तो याद रखिएगा बेटा सिंगापुर से, सिंगापुर से सबसे ज्यादा विदेशी निवेश प्राप्त हुआ है। दूसरे नंबर पर बच्चे यूएसए है, अमेरिका है। बात क्लियर है? तो दूसरा सबसे ज्यादा विदेशी निवेश कहां से आया है भारत में? अमेरिका से। सिंगापुर से बच्चे पहले नंबर पर आया है सबसे ज्यादा। अगर मैं बात करूं किस राज्य को सबसे ज्यादा विदेशी निवेश प्राप्त हुआ है, तो राज्य के मामले में आ जाता है बच्चे कर्नाटक। कर्नाटक राज्य को सबसे ज्यादा विदेशी निवेश प्राप्त हुआ है, कर्नाटक। कर्नाटक के बाद ये फर्स्ट नंबर पे है, दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र आपका। महाराष्ट्र को दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा विदेशी निवेश प्राप्त हुआ है। बात क्लियर है? चलो भाई बात क्लियर है बेटा, मैं पूरी फाइनेंशियल ईयर का बता रहा हूं 2021-22 का। बात क्लियर है? तो 21-22 के पूरे फाइनेंशियल ईयर में सिंगापुर पहले नंबर पे रहा है। आगे बात करूं, भारत में किसके द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है? एक बार सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए। एक बार बताएंगे सभी प्यारे दोस्त क्या कहेंगे, भारत में मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर की नियुक्ति कौन करता है? अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे, अगर आप मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं तो आप क्या सीएम बनना चाहते हैं तो क्या होना चाहिए? भारत के नागरिक हों, विधानसभा में चुने जाने की योग्यता रखते हो। तो बच्चे आप कोई से भी सदन के सदस्य हो, हालांकि छह राज्यों में ही है केवल विधान परिषद, केवल छह राज्यों में है, ठीक है ना। तो मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति की जाती है, सीएम की नियुक्ति कौन करता है भैया? जो भी मेजोरिटी पार्टी का लीडर होगा, मेजोरिटी मतलब बहुमती दल का, बहुमत वाली पार्टी का जो लीडर होता है, ठीक है ना। और किसी पार्टी को मेजोरिटी के लिए क्या जरूरी है कि उस राज्य में जितनी भी विधानसभा की सीट है, विधानसभा की सीट का 50% प्लस वन, पचास परसेंट प्लस वन, यानी कि मान लो अगर बेटा किसी राज्य में 100 सीटें हैं विधानसभा की, तो मुख्यमंत्री बनने के लिए जीतने वाली पार्टी को मेजोरिटी से एक, मतलब मेजोरिटी चाहिए। मेजोरिटी का मतलब होता है 50% से एक सीट ज्यादा। बात क्लियर? अगर मैं बात करूं मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है बच्चे? राज्यपाल करता है, गवर्नर। और गवर्नर के समक्ष ये शपथ किसके समक्ष लेते हैं मुख्यमंत्री? एक बार कमेंट करके बताओ। मुख्यमंत्री, जबकि बच्चे राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल को राष्ट्रपति नियुक्त करता है, और राज्यपाल अपनी शपथ जो लेता है वो संबंधित राज्य के जो बच्चे हाई कोर्ट है उसके, यानी कि जो जज होगा, चीफ जज हाई कोर्ट का, उसके समक्ष लेता है। बात क्लियर है ना? चलो भाई, ये मैं पूछ रहा हूं कि भैया चीफ मिनिस्टर की शपथ कौन दिलाता है? मुख्यमंत्री शपथ किसके समक्ष लेता है? शपथ किसके समक्ष लेता है मुख्यमंत्री? चीफ मिनिस्टर को कौन शपथ दिलाता है बेटा? तो बेटा गवर्नर ही दिलाएगा ना चीफ मिनिस्टर को, तो कौन दिलाएगा? गवर्नर। गवर्नर ही दिलाएगा, गवर्नर साहब ही, राज्यपाल जी ही दिलाएंगे। जबकि प्रधानमंत्री की नियुक्ति बेटा कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। प्रधानमंत्री भी मेजोरिटी पार्टी का लीडर होता है, जैसे मुख्यमंत्री राज्य में ऐसे वहां बच्चे हो जाएगा। चलो भाई आगे बात करें अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये कह रहा है पृथ्वी के वायुमंडल की पहली परत कौन सी है? सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए, सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए, जल्दी से आंसर करेंगे। चलो भाई बहुत अच्छे, गजब एकदम। चेंज करिए। अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे, हमारे वायुमंडल, वायुमंडल मतलब पृथ्वी के चारों ओर जो वायु है, वायुमंडल में 78% हमारी कौन सी गैस पाई जाती है? सबसे ज्यादा नाइट्रोजन मिलती है। और पृथ्वी पर जो ग्रेविटेशन फोर्स है इसके कारण ही वायुमंडल पाया जाता है। 21% O2 oxygen प्राण वायु पाई जाती है। इसके बाद बच्चे आर्गन पाई जाती है 0.93% समथिंग आर्गन AR, और इसके बाद 0.03% बच्चे कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है, CO2 मिलती है। ये गैसों का क्रम है। सबसे ज्यादा आपको पता है नाइट्रोजन। वायुमंडल की कुछ परत हैं बच्चे। पृथ्वी के सबसे नजदीक वाली जो परत होती है, पृथ्वी हमारी अर्थ के सबसे पहली वाली परत को बच्चे क्या बोलते हैं? ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं, क्षोभ मंडल कहते हैं। हम कहां रहते हैं? क्षोभ मंडल के अंदर रहते हैं। क्षोभ मंडल में 165 मीटर की ऊंचाई पे जाने पर बच्चे एक डिग्री तापमान कम हो जाता है। सभी वायुमंडलीय घटना, जितनी भी आंधी आना, तूफान आना, जितनी भी चीजें आएंगी बच्चे इसी मंडल के अंदर होती हैं, ट्रोपोस्फेयर के अंदर। ये सबसे निचली परत है।
इसके ऊपर जो होती है बच्चे उसे कहा जाता है समताप मंडल। समताप मंडल के अंदर क्या होता है बच्चे, एक तो वायुयान उड़ते हैं आपके, वायुयान यहीं उड़ते हैं। इसी समताप मंडल में ओजोन परत भी पाई जाती है, ओजोन लेयर। और इसके बाद मैं बात करूं बच्चे, अगली जो परत होती है तीसरे नंबर की, वो होती है मध्य मंडल, मीसोस्फीयर। मध्य मंडल बेटा सबसे ठंडी परत है, coldest layer of the atmosphere. और यहां पर बच्चे इसके साथ साथ यहां जो उल्का पिंड होते हैं ना, आसमान से आते हैं उल्का पिंड, उल्का पिंड किस परत में आके जलने लगते हैं, तो मध्य मंडल के अंदर, मीसोस्फीयर के अंदर। इसके बाहर जो परत होती है प्यारे बच्चे उसे कहा जाता है आयन मंडल या थर्मोस्फीयर, आयनोस्फीयर या फिर थर्मोस्फीयर। और आयन मंडल के अंदर मेरे दोस्त ध्यान रखिएगा, ये सबसे गर्म परत है, गर्म परत एटमॉस्फेयर की। और यहां बच्चे जो रेडियो तरंगे होती हैं ना, रेडियो वेव्स, यहीं से लौट के वापस आती हैं। और जो पृथ्वी से जुड़े हुए सैटेलाइट होते हैं ना, ऐसे आसमान में टीवी में देखे होंगे आपने, तो कम्युनिकेशन सैटेलाइट कहां स्थापित किए जाते हैं, तो आंसर आना चाहिए आयन मंडल के अंदर। और जो सबसे बाहर वाली परत होती है इसके, इसे एक्सोस्फीयर यानी कि बाह्य मंडल कहा जाता है। क्या बोलते हैं? बाह्य मंडल कहते हैं, एक्सोस्फीयर कहते हैं। ये बाहरी परत होती है। तो ट्रोपोस्फीयर यानी कि क्षोभ मंडल सबसे नीचे की परत है। आगे बात करूं बच्चे, आपस में बातचीत मत करो कोई भी बच्चा, ठीक है ना, चीजों को समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं जो क्वेश्चन बताता हूं बेटा, वहां से जो चीजें भी एग्जाम में पूछी गई हैं या पूछी जा सकती हैं वो सारी चीजें कवर करके चलता हूं, तो इन चीजों पर ध्यान दीजिएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो बेटा लाइक वाइक वाला बटन भी दबा दिया करो कभी कभी। ठीक है भाई, दिख नहीं रहा है बेटा, देखो ध्यान से देखो, दिखेगा सारी चीजें। ये कह रहा है सरकार द्वारा आवश्यक कुल उधार एक संकेत है, यानी कि सरकार को जितना पैसा उधार चाहिए वो किस चीज के बारे में एक संकेत देता है, ये पूछा गया है। बच्चे घाटा, अगर मैं बात करूं आपसे बजट घाटा क्या होता है, बजट डेफिसिट बोलते हैं, बजट घाटा, ठीक है ना। एक होता है फाइनेंशियल सरप्लस, सरप्लस का मतलब है जब बेटा सरकार के पास इनकम ज्यादा हो और सरकार का खर्चा कम हो तो उसे बोलते हैं सरप्लस बजट, यानी कि यानी कि पैसा आ ज्यादा रहा है, खर्च कम हो रहा है। आर्टिकल 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में बजट को परिभाषित किया गया है, आप सभी जानते हैं। और बजट घाटा क्या होता है बेटा, यदि सरकार की कुल इनकम, कब होगा बजट घाटा, बजट डेफिसिट, सरकार की कुल आय कम है और कुल व्यय ज्यादा है, व्यय का मतलब एक्सपेंडिचर, तो सरकार के व्यय में से आय को घटाने पर हमें बजट घाटा मिलता है। बजट घाटे के जैसा ही है राजकोषीय घाटा, जिसे हम फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। राजकोषीय घाटे का सूत्र क्या होता है बेटा, राजकोषीय घाटा बराबर होता है सरकार का कुल व्यय, सरकार का कुल व्यय माइनस ऋणों को छोड़कर, ऋण मतलब जो सरकार कर्जा लेने वाली है, ऋण को छोड़कर सरकार की कुल आय, ये फॉर्मूला होता है। ऋण को छोड़कर सरकार की सरकार की कुल आय, टोटल इनकम कितनी है, ये बेटा राजकोषीय घाटे का फॉर्मूला है। अब सरकार की इनकम भी दो तरीके की होती है, एक राजस्व आय और एक पूंजीगत आय। राजस्व आय वह आय होती है जो सरकार पर ना तो कर्जा बढ़ाती है और ना ही सरकार को वापस देनी होती है। जैसे सरकार टैक्स लगाती है वो रेवेन्यू रिसिप्ट है। एक होती है बच्चे पूंजीगत आय। पूंजीगत आय ऐसी या तो सरकार अपनी कंपनी बेच दे कोई, या फिर बेटा सरकार की ऐसी इनकम, ऐसी आय जिससे बच्चे सरकार को वापस करनी पड़े। जैसे कि आपने देखा होगा सरकार कई बार पैसा उधार ले लेती है। तो राजकोषीय घाटा क्या बताता है? राजकोषीय घाटा बताता है कि सरकार को कितना ऋण लेने की जरूरत पड़ेगी। तो ऋण यानी कि जो आपका ऋण लेने वाली है ना सरकार, उसे हटा के जो कुल इनकम होती है उसे डिवाइड करते हैं। और आपको एक चीज बता दूं, मैंने कल भी एक क्वेश्चन पूछा था, आपको याद होगा कि भैया इस बार 2023-24 का जो बजट है इसमें राजकोषीय घाटा कितना अनुमानित किया गया है, एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। 2023-24 के बजट में राजकोषीय घाटा जो रहेगा वो कितना है जीडीपी का? ये क्वेश्चन बेटा एग्जाम में छपने वाले क्वेश्चनों में से एक है। तो कितना होगा प्यारे बच्चे इस बार? इस बार है बच्चे आपका 5.9% रखा गया है। कितना रखा गया है? 5.9 होगा ना भाई, 6.6 कैसे होगा? 5.9% भाई। और पिछली बार का कितना था बच्चे? पिछली बार का 2022-23 के लिए कितना था? 2022-23 के लिए था 6.4%। बात क्लियर? पलट जाते हो तुम अपनी बात से, आगे आ जाओ, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये कह रहे हैं भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से लिया गया है? न्यायपालिका यानी कि जो आपका बच्चे, मैं बात करूं आपसे सरकार के अंग की, तो सरकार के तीन अंग होते हैं, ठीक है ना। कौन कौन से होते हैं? एक होता है आपका कार्यपालिका। कार्यपालिका, कार्यपालिका का काम होता है मतलब सभी मंत्री वंत्री इसके अंदर आते हैं, प्रशासन चलाना, एडमिनिस्ट्रेशन। दूसरा होता है विधायिका। विधायिका, विधायिका का काम होता है विधि बनाना, लॉ बनाना, इसके अंदर पार्लियामेंट शामिल है, संसद शामिल है। और तीसरा होता है बच्चे आपका न्यायपालिका, जुडिशियरी, न्यायपालिका जिसका काम है न्याय देना, यानी कि इसमें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सारी चीजें आते हैं। तो कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका, तीन अंग होते हैं बच्चे सरकार के। इसमें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट आ जाते हैं। अगर मैं बात करूं यहां आपसे यूके के संविधान से क्या-क्या लिया गया है, तो भैया एकल नागरिकता का प्रावधान, एकल नागरिकता, एकल, एकल नागरिकता कहां से ली गई है? यहीं से। दूसरा संसदीय शासन प्रणाली, पार्लियामेंट्री सिस्टम।
संसदीय शासन प्रणाली यहां से ली गई है, संसदीय। और बच्चे मंत्रिमंडल का जो प्रोविजन है वो भी यहीं से लिया गया है, मंत्रिमंडल प्रणाली, मंत्रिमंडल प्रणाली भी हमने यहीं से ली है। तीनों चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रांस के संविधान से हमने क्या क्या लिया है? एक तो गणतंत्रात्मक का जो विचार है, गणतंत्र, गणतंत्र होंगे, रिपब्लिक होंगे हम, ये चीज। और यहां फ्रांसीसी क्रांति से तीन शब्द लिए गए, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता। समानता और बंधुता, बंधुता का मतलब होता है भाईचारा। ये हमारी तीन शब्द ना, ये तीनों शब्द हमारी प्रस्तावना में शामिल किए गए हैं। तो प्रस्तावना के अंदर ये तीन शब्द जो लिए गए हैं, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता, ये फ्रांसीसी क्रांति के शब्द हैं, ये फ्रांस के संविधान से लिए गए हैं। यूएसएसआर के संविधान से हमने मौलिक कर्तव्य लिए हैं, मौलिक कर्तव्य ये इंपॉर्टेंट है बहुत, मौलिक कर्तव्य। अगर मैं बात करूं बच्चे यूएसए के संविधान से हमने क्या क्या लिया है, तो यूएसए के संविधान से बच्चे एक तो हमने उपराष्ट्रपति का पद ले लिया, चलो उपराष्ट्रपति तो ठीक है, याद है आपको। एक तो फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार भाग तीन में ये यहीं से लिए गए हैं। मौलिक अधिकार के साथ साथ बच्चे उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का पद, उपराष्ट्रपति साहब का पद, वित्तीय आपातकाल, फाइनेंस इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल, यानी कि आपके जो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, साथ के साथ जो राष्ट्रपति साहब हैं, राष्ट्रपति साहब हैं, इनको हटाए जाने का जो प्रोसीजर है जिसे महाभियोग कहते हैं बेटा, ये भी यहीं के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। साथ के साथ बच्चे न्यायपालिका की स्वतंत्रता और बच्चे न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक है ना भाई, जिसे कहते हैं जुडिशियल रिव्यू, रिव्यू, ठीक है ना भाई, जुडिशियल रिव्यू का प्रावधान, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक है ना, अपने दिए गए जस्टिस को दोबारा से रीचेक कर सकता है, ठीक है ना, जिसे न्यायिक पुनरावलोकन कहते हैं बच्चे, जुडिशियल रिव्यू। सुप्रीम कोर्ट पर और सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट के जजेस और राष्ट्रपति पर इंपीचमेंट, फाइनेंस इमरजेंसी, आर्टिकल 360, और बच्चे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का पद, फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार, ये सब यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए हैं। हरित क्रांति की शुरुआत में हुई थी, मैं बेटा कै में हुई थी बताएंगे एक बार, एक बार सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए। आईपीएल, पीआईएल, पीआईएल, चलो आ जाओ, बहुत अच्छे। अगर मैं बात करूं ग्रीन रेवोल्यूशन की, हरित क्रांति की, ये 1960 के दशक में स्टार्ट हुई थी बेटा मैक्सिको में, मैक्सिको से, मैक्सिको से। यहां मैक्सिको में एक अमेरिका के साइंटिस्ट थे जिनका नाम है नॉर्मन बोरलॉग, नॉर्मन बोरलॉग साहब, इन्होंने एक H Y V, high yielding variety, H Y V, ठीक है ना भाई, यानी कि एच why we बोलते हैं हाई मतलब उन्नत किस्म के बीज, छोटे से गेहूं की प्रजाति को खोजा, जिसके लिए बच्चे इन्हें यानी कि नॉर्मन बोरलॉग को 1970 में शांति का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। ठीक है ना भाई, एग्जाम में पूछा जाता है शांति का नोबेल मिला था। अब एग्जाम में क्या देगा आपको, यानी कि इन्हें कृषि के क्षेत्र में नोबेल मिला था। बेटा कृषि के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है, शांति के क्षेत्र में एक बार क्वेश्चन बना है। तो यहां मैक्सिको से स्टार्ट हुई थी, जबकि ये नॉर्मन बोरलॉग साहब कहां के थे बच्चे, यूएसए के रहने वाले थे, अमेरिका के, लेकिन ये अपने प्रयोग कर रहे थे मैक्सिको के अंदर। तो हरित क्रांति मैक्सिको से स्टार्ट हुई। भारत में, वैसे विश्व में इन्हें जनक भी बोला जाता है, विश्व में फादर, विश्व का जनक, विश्व का जनक का मतलब विश्व में हरित क्रांति के जनक कहा जाता है। भारत में जो स्टार्ट हुई हरित क्रांति वो बच्चे 1960 में ही एज अ प्रयोग स्टार्ट की गई, प्रयोग के तौर पे, और वो पंजाब से स्टार्ट की गई। बाद में इसे ऑफिशियल तरीके से उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में शुरू किया गया था। कहां बच्चे आपका, पूरे देश के अंदर। सबसे ज्यादा फायदा किसे मिला, गेहूं की फसल को और चावल की फसल को। किस फसल में नुकसान हुआ, उत्पादन घटा, दालों का, दालों का उत्पादन कम हो गया था बेटा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि लोग ज्यादा गेहूं चावल उत्पादित करने लग गए थे। और भारत में इसका पिता किसे कहा जाता है, एम एस स्वामी जी को, एम एस स्वामीनाथन साहब को कहा जाता है। हरित क्रांति किससे संबंधित थी बच्चे, अनाज का उत्पादन बढ़ाना, यानी कि बच्चे खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित थी। खाद्यान्न उत्पादन, फूड के प्रोडक्शन को बढ़ाना इसका उद्देश्य था। आगे बात करूं बच्चे अगले प्रश्न की, और एक नाम है विलियम गॉड जिसे कहा जाता है। विलियम गॉड साहब ने हरित क्रांति नाम दिया था। हरित क्रांति शब्द किसने दिया, तो अमेरिका के ये कृषि वैज्ञानिक थे जिनका नाम था विलियम गॉड। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बात करें बच्चे अगले प्रश्न की। प्रश्न कहता है आपसे, सोनल मानसिंह को निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दिया गया है? मणिपुरी, उड़ीसी, कथकली, मोहिनी अट्टम। तो एक बार सभी प्यारे बच्चों का आंसर आना चाहिए, आंसर सभी का आना चाहिए। बता रहे हैं मणिपुरी है, उड़ीसी है, कथकली। अगर बेटा आंसर आप कर कैसे सकते हो, अगर आपने कभी ये सुना है कि मैंने सोनल मानसिंह के बारे में बताया है तो ऑप्शन, ऑप्शन एलिमिनेट करके भी आंसर कर सकते हो, लेकिन इसके लिए पता होना चाहिए ना। तो भैया सोनल मानसिंह दो नृत्य शैलियों की नृत्यांगना है, एक तो है भारतनाट्यम, भारतनाट्यम और एक है प्यारे बच्चे उड़ीसी। दो नृत्य की नृत्यांगना रही हैं, ठीक है ना, उड़ीसी। अब भारतनाट्यम तो ऑप्शन में है नहीं, तो भैया क्या होगा दूसरा ऑप्शन? एक कह रहे हैं मणिपुरी, अरे भैया मणिपुरी की तो है ही नहीं, ये कहां से जबरदस्ती। अब भरतनाट्यम ऑप्शन में नहीं है, तो इसका मतलब दूसरा बचा उड़ीसी, ठीक है ना भाई। तो उड़ीसी के लिए इन्हें दिया गया था बच्चे कौन सा पुरस्कार? संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। अब देखो ध्यान से समझो, अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे, इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार कब मिला? तो उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है ना, 1987 में संगीत नाटक अकादमी, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दिया गया था। इसके बाद इन्हें बच्चे 1992 में, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बयानवे में पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया था, पद्म भूषण। और ध्यान रखिएगा, ये पद्म भूषण प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई थी, सबसे कम उम्र की महिला। तो बेटा सबसे कम उम्र की फीमेल कौन है, महिला कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है। सोनल मानसिंह पद्म भूषण प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की महिला हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूं बच्चे, यहां 2003 में सोनल मानसिंह को बच्चे पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया था, पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया था, यह भी इंपॉर्टेंट है। और यह पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली देश की पहली, देश की प्रथम, देश की प्रथम नृत्यांगना थी, ठीक है ना, महिला नृत्य की, महिला, महिला नृत्य की थी। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली देश की पहली महिला नृत्यकी कौन है? 2003 में मिला सोनल मानसिंह को, नृत्य के क्षेत्र में देश की पहली नृत्यांगना। तो ये चीज ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे के सारे। नवंबर 2022 में महाराष्ट्र भारत के अंधेरी पूर्व निर्वाचक क्षेत्र से विधानसभा के सदस्य कौन बने हैं? भैया अगर कोई आदमी बेटा, कई बार क्या होता है ना कि किसी आदमी ने इलेक्शन लड़ा, एमएलए बना, और वो बच्चे किसी कारण से, बीमारी से, कैसे ही बच्चे भगवान के पास चला गया, तो उस सीट पर जब वो सीट खाली हो जाती है तो उपचुनाव कराए जाते हैं, ठीक है ना, बाई इलेक्शन कहा जाता है। तो बताएंगे एक बार क्या होगा करेक्ट आंसर। तो बच्चे दो सीटों पर यहां चुनाव हुए हैं, कौन कौन सी बच्चे? एक तो है अंधेरी पूर्व, अंधेरी पूर्व सीट बच्चे, और दूसरी सीट है कोल्हापुर सीट, कोल्हापुर सीट। तो अंधेरी पूर्व और कोल्हापुर दो सीटों पर इलेक्शन हुए हैं, बाई इलेक्शन। अंधेरी पूर्व नहीं, पहले कोल्हापुर की बात कर लें तो यहां जयश्री जाधव जीते हैं, जयश्री जाधव, जयश्री जाधव यहां पर इलेक्शन जीते हैं, जो कि कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं। किससे हैं बच्चे? कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं जयश्री जाधव। और यहां अंधेरी पूर्व से बच्चे ऋतु ऋतुजा लटके, ऋतुजा लटके जीते हैं, लटक गए हैं बच्चे तो लटके, ऋतुजा लटके साहब। उपचुनाव बहुत पूछे जाते हैं, तो जहां भी उपचुनाव हुए हैं मैं एक एक क्वेश्चन करके बच्चे हर राज्य के उपचुनाव तुम्हें कवर कराने का प्रयास करूंगा। एसएससी का फेवरेट टॉपिक होता है उपचुनाव, जनगणना, तो ये सभी टॉपिक शामिल किए जाएंगे और जहां से भी पॉसिबल होगा, ठीक है ना भाई। तो ऋतुरा ऋतुजा लटके बच्चे जीते हैं और ये ऋतुजा लटके बच्चे उद्धव पार्टी से संबंधित हैं, उद्धव ठाकरे, ठाकरे पार्टी, ठीक है ना भाई, किससे? ठाकरे पार्टी की तरफ से हैं। अगर मैं कुल बात करूं आपसे यहां पर विधानसभा की सीटों की, महाराष्ट्र के अंदर विधानसभा की कुल सीटें कितनी हैं, कमेंट करके बताओ जल्दी से एक बार। और लोकसभा की सीट कितनी है बच्चे, लोकसभा सीट कितनी है, दोनों चीजें बतानी है आपको। चलो भाई बहुत बढ़िया, आगे बताएंगे शिवसेना। बेटा शिवसेना वही समझ जाया करो ऐसे ही, उद्धव ठाकरे। तो बच्चे बताएंगे विधानसभा की सीटों की संख्या कितनी है? 288 है, 288 महाराष्ट्र में। लोकसभा की सीट कितनी है? 48, 48 है। यहां के वर्तमान सीएम कौन है? शिंदे साहब हैं, एकनाथ शिंदे, एकनाथ शिंदे भाई साहब हैं यहाँ के इस समय के सीएम। उद्धव जी को छोड़ के इन्होंने बच्चे बीजेपी से मिलकर, और देवेंद्र फडणवीस यहाँ के उप मुख्यमंत्री बन गए। और यहाँ पर बेटा जो गवर्नर है प्रेजेंट में, राज्यपाल हैं, वो कौन है? रमेश बैस साहब हैं, रमेश बैस। इनसे बहस मत करना कि महाराष्ट्र के हैं रमेश बैस साहब। तो ऋतुजा लटके बने हैं बेटा, ये लटक गए थे एक बार, तो इसलिए ध्यान रखिएगा अंधेरी पूर्व से। आगे बात करें बच्चे, ये कह रहा है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना द्वारा पांचवी शताब्दी में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? तो पांचवी शताब्दी के दौरान गुप्त साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य को बारे के जो टाइम है ना बेटा, इसे भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है, स्वर्ण काल भी कहा जाता है, स्वर्ण युग कहा जाता है, भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग गुप्त साम्राज्य। और गुप्त साम्राज्य के शासक कुमार गुप्त प्रथम ने बिहार के नालंदा में, कहां है ये बेटा? बिहार के नालंदा में है, बिहार के नालंदा में इस विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। हुआ क्या था बच्चे, आपने ऐबक का नाम सुना होगा, कुतुबुद्दीन ऐबक साहब। ऐबक का एक सेनापति था, सेनापति जी हर राजा के सेनापति हुआ करते थे, जिनका नाम था बख्तियार खिलजी।
बख्तियार खिलजी, बख्तियार खिलजी ने इस विश्वविद्यालय को बेटा नष्ट कर दिया था, ठीक है ना भाई। बख्तियार खिलजी ने इसमें आग लगा दी। इस विश्वविद्यालय में बेटा इतने बहुत सारे लोग वहां पर मतलब शिक्षा लेते थे, कई सारों को मार दिया, तो तीन महीने तक आग जलती रही। इतनी सारी किताबें थी इस विश्वविद्यालय के अंदर। बात क्लियर है? तो बख्तियार खिलजी साहब ने, और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है बच्चे यही, बख्तियार खिलजी, बख्तियार खिलजी के आक्रमण का वर्णन किस किताब में मिलता है? इसके आक्रमण का वर्णन किस किताब में मिलता है कि इसने भैया आक्रमण किया भारत में? तो एक किताब है जिसका नाम है तबाक ए नसीरी, तबाक ए नसीरी, तबाक ए नसीरी नामक बुक में इसका वर्णन मिलता है यहां तक्षशिला विश्वविद्यालय पर। और एक क्वेश्चन और पूछता है कि बख्तियार खिलजी ने कहां पर विजय हासिल की बेटा, या बंगाल पर विजय किसने हासिल की? तो भैया बंगाल पर विजय, बंगाल पर विजय करने वाला भी यही था। ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे एग्जाम में, बंगाल पर विजय। और बंगाल के राजा जो थे वहां के, वो थे आपके बच्चे लक्ष्मण सेन, लक्ष्मण सेन, लक्ष्मण सेन को हराया था और बंगाल पर विजय हासिल की थी सबसे पहले इसी ने। आगे बात करूं बच्चे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार केरल में राजा महाबली की याद में सेलिब्रेट किया जाता है? तो बताएंगे बच्चे करेक्ट आंसर क्या होगा। बहुत अच्छे बेटा, सबसे प्राचीनतम विश्वविद्यालय तो तक्षशिला हुआ करता था, अब वो पाकिस्तान के पंजाब वाले प्रांत में पहुंच गया है। लेकिन हाँ, ये अपने आप में पांचवी शताब्दी में खुला। तक्षशिला और भी पुराना था, जब चंद्रगुप्त मौर्य आचार्य हुआ करते थे तक्षशिला विश्वविद्यालय के। तो बताएंगे एक बार सभी प्यारे दोस्त क्या होगा। देखो विशु कहाँ का त्योहार है बेटा? विशु, विशु केरल का है। विशु त्योहार बेटा आपका सभी जानते हैं केरला का है। और यहां पर किसकी? विष्णु भगवान की पूजा की जाती है, विष्णु। और विष्णु के अवतार कई बार ऑप्शन में कृष्ण भी मिल सकता है, कृष्ण जी की पूजा की जाती है, ठीक है ना। तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये ये इसकी बात करूं, पुंधाड़ो, पुंथंडो, ठीक है ना भाई, पुंथांडो, पुथांडो त्योहार, पुथांडो, पुथांडो बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। कम से कम बच्चे सात आठ बार मैंने देखा है कि ये पुंथंडो फेस्टिवल पूछा गया है। जो पुंथंडो फेस्टिवल है ये बच्चे तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है एज अ न्यू ईयर, नए वर्ष के रूप में, न्यू ईयर के रूप में। ये तमिल कैलेंडर का न्यू वर्ष का त्योहार होता है। तो जब तमिल कैलेंडर स्टार्ट होता है तब मनाया जाता है तमिलनाडु और श्रीलंका में साथ में। श्रीलंका में भी पूछे तो श्रीलंका में मनाया जाता है पुंथांडो, ठीक है ना। और बच्चे आगे की बात करूं, उगादी फेस्टिवल, ये आपका आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है, तेलंगाना में। और ये भी एक न्यू ईयर फेस्टिवल है, नए वर्ष के रूप में इसे मनाते हैं, न्यू ईयर के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। ओणम त्योहार केरला का है, आप सभी जानते हैं, और इसमें बच्चे महाबली को समर्पित है। ये कितने दिन तक मनाया जाता है? ये दस दिन तक सेलिब्रेट किया जाता है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भगवान विष्णु के ही अवतार माने जाते हैं महाबली साहब, ठीक है ना भाई, तो ध्यान रखिएगा। और यहां बच्चे नववर्ष के रूप में मनाते हैं इसे श्रीलंका और बच्चे कहां, तमिलनाडु के अंदर। उगादी का भी सेम है, और उगादी की बात करूं तो यहां ब्रह्मा जी की पूजा की जाती है, ब्रह्मा जी की। तो उगादी फेस्टिवल पर किसकी पूजा होती है? ब्रह्मा जी की बच्चे। आगे बात करूं अगले प्रश्न की, अगला प्रश्न क्या कह रहा है बच्चे, आवर्त सारणी में सत्रहवें समूह में कौन स्थित है? अक्रिय गैस, बोरोन है, ये कह रहा है काल्कोजन है या फिर हेलोजन है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए। हाँ, दक्षिण का न्यू ईयर है उगादी, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु इधर मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना तीन में, सॉरी तमिलनाडु गलती से बोल गया हूं मैं। तो बच्चे सत्रह समूह में रखा गया है हेलोजन तत्वों को। तो हेलोजन इसमें बच्चे छह आते हैं, आपके छह छह एलिमेंट इसमें शामिल हैं। इन्हें विषैले एलिमेंट भी कहा जाता है, विष मानो इन्हें एक तरीके से। कौन कौन आते हैं इसमें? तो इस हेलोजन समूह के अंदर जो शामिल हैं, एक तो बच्चे आपका आता है फ्लोरीन, ठीक है ना, फ्लोरीन, और फ्लोरीन का जो सिंबल होता है वो एफ होता है, आप जानते हैं। इसमें एक आता है बच्चे आपका क्लोरीन, क्लोरीन, क्लोरीन का होता है सीएल। आगे बात करूं, एक होता है ब्रोमीन, ब्रोमीन, तो ब्रोमीन का होता है बच्चे बी आर। इसमें शामिल है आयोडीन, जिसकी कमी से घेंघा होता है, आयोडीन। तो आयोडीन समूह सत्रह के अंदर आता है, इसका है ए, सॉरी आई है, आई सिंबल आई। तो ये चार हो गए। एक है प्यारे बच्चे एस्टाटीन, एटी बोलते हैं एस्टाटीन को, और एक होता है बच्चे आपका स्टेटिन, स्टेटिन, स्टेटिन जो होता है बच्चे इसे बोलते हैं टीएस। तो ये हेलोजन तत्व हैं आपके छह के छह। आगे बात करूं, हॉकी के मैदान का आयाम कितना होता है? आयाम यानी कि भाई लंबाई चौड़ाई कितनी होती है हॉकी के मैदान की, ये क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी के द्वारा। एक बार सभी बच्चे बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा, सभी का आंसर आना चाहिए। अगर मैं बात करूं बच्चे आपसे हॉकी, हॉकी की जो स्टिक होती है, स्टिक यानी कि खुद जो हॉकी होती है उसकी लंबाई कितनी होती है, यह भी प्रश्न पूछा गया है। तो 105 सेंटीमीटर होती है बच्चे स्टिक की लंबाई। और अगर मैं बात करूं इसका वजन कितना होता है, वजन, वजन होता है हॉकी की स्टिक का बच्चे लगभग सात सौ सैंतीस ग्राम के आसपास, इससे कम ही होगा, इससे ज्यादा नहीं होगा। हॉकी से संबंधित कुछ कप हैं, जैसे कि आपने सुना होगा सिंधिया कप के बारे में। तो सिंधिया कप किससे जुड़ा हुआ है? हॉकी से। आपने सुना होगा आगा खां कप, आगा खां कप बच्चे ये भी हॉकी से जुड़ा हुआ है। आपने सुना होगा रंगा स्वामी कप के बारे में, रंगा स्वामी कप भी इसी से जुड़ा हुआ है। आपने सुना होगा ध्यानचंद कप, तो मेजर ध्यानचंद का संबंध किससे है? हॉकी के जादूगर, ये भी हॉकी से। और हॉकी के मैदान का जो आयाम होता है ये बच्चे लगभग आपका कितना इक्यानवे दशमलव चार मीटर लंबा और पचपन मीटर चौड़ा होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, तीसरा वाला। नेहरू कप भी बेटा इसी से जुड़ा हुआ है। ये कह रहा है विक्रमशिला गंगाटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य कहां स्थित है? एसएससी एमटीएस में एक बार पूछा गया है, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य ये कह रहे हैं विशाखापट्टनम है, भागलपुर में है, हरिद्वार में है, इलाहाबाद के अंदर है। तो सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए। करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, गजब एकदम। अगर मैं बात करूं बच्चे बिहार की, तो बिहार के अंदर, बिहार के अंदर एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। तो राष्ट्रीय उद्यान तो बच्चे एक ही है, नेशनल पार्क तो एक ही है, जिसका नाम है आपका क्या, तो बताएंगे एक बार क्या नाम है? यानी कि बच्चे वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान ये बच्चे बिहार के चंपारण के अंदर है। चंपारण जहां पर गांधी जी ने नील की खेती के लिए आंदोलन भी किया था, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना। यहां गेंडा, जंगली कुत्ता, बाघ, तेंदुआ ये सारे जानवर पाए जाते हैं। बिहार के भागलपुर में है विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे मैं कह रहा हूं बेटा बहुत बार बार क्वेश्चन पूछ लेता है आपसे। अगर मैं बात करूं यहां आपसे, ये जो बच्चे भागलपुर के अंदर है विक्रमशिला, ये किसका संरक्षण करता है? डॉल्फिन का। डॉल्फिन क्या है? हमारे देश का राष्ट्रीय जलीय जीव है, राष्ट्रीय जलीय जीव है। यानी कि बच्चे अगर मैं बात करूं इसे राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया गया, तो 18 मई 2010 में राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है, ठीक है ना। हालांकि इसकी जो अनाउंसमेंट कर दिया गया था वो 5 अक्टूबर 2009 को कर दिया गया था। पीएम थे उस समय मनमोहन सिंह, ठीक है ना। तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है। अगर मैं बिहार की बच्चे बात करूं यहां, तो बिहार के जो वर्तमान सीएम है वो कौन है? नीतीश कुमार है। नीतीश कुमार। मैं एक एक चीज आपको बता रहा हूं कि आप एक एक करके याद करते रहें, ऐसा नहीं कि एंजॉय करने के लिए। एग्जाम में गवर्नर, सीएम, विधानसभा उपचुनाव, ये सारे टॉपिक पूछे जाते हैं और एसएससी के फेवरेट होते हैं। अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे, यहां गवर्नर कौन बने हैं, तो नए गवर्नर कौन बने हैं? विश्वनाथ। कौन बने बच्चे? विश्वनाथ आर्लेकर, विश्वनाथ आर्लेकर यहां के नए गवर्नर बने हैं। आगे बात करूं बच्चे अगले प्रश्न की, पराश्रव्य तरंगें वे तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति परिसर कितनी होती है। पराश्रव्य, देखो ध्वनि तरंगे है ना बच्चे, इनकी जो आवृत्ति होती है, फ्रीक्वेंसी होती है, आवृत्ति को जो मेजर किया जाता है, आवृत्ति को जो मेजर किया जाता है वो एच जेड हर्ट्ज में मेजर करते हैं, हर्ट्ज, ठीक है ना, हर्ट्ज जिसे कहा जाता है। तीन प्रकार की ध्वनि तरंगें होती हैं on the basis of frequency, आवृत्ति के आधार पर। कौन कौन सी होती है प्यारे बच्चे? तो एक तो होती है आपकी जिन्हें बोलते हैं इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक वेव। इंफ्रासोनिक को कहा जाता है बच्चे अपश्रव्य तरंगे। अपश्रव्य मतलब जिन्हें हम ना सुन सके, कुछ विशेष जानवर ही सुन सकते हैं, और इनकी फ्रीक्वेंसी होती है 20 हर्ट्ज से कम, 20 हर्ट्ज से भी कम होती है। एक होती है बच्चे जिन्हें बोलते हैं सोनिक या ऑडिबल वेव, सोनिक वेव जिन्हें बोलते हैं बच्चे श्रव्य तरंगें। श्रव्य तरंगों की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है 20 हर्ट्ज से लेके 20,000, के का मतलब है बेटा हजार, 20,000 हर्ट्ज जिन्हें मानव सुन सकता है। और एक होती है बच्चे जिन्हें कहते हैं अल्ट्रासोनिक वेव, अल्ट्रासोनिक जिन्हें पराश्रव्य कहा जाता है। पराश्रव्य तरंगें जो होती हैं इनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है। इन्हें भी कुछ विशेष जानवर सुन सकते हैं, जैसे कि बच्चे आपकी चमगादड़, एग्जाम में पूछता है चमगादड़ कैसी तरंगें निकालती है, कैसी ध्वनि, तो बच्चे पराश्रव्य। और अपश्रव्य को जैसे कुछ गेंडा हो गया, हाथी हो गया, ऐसे जानवर सुन लेते हैं। चमगादड़ कुत्ता, चमगादड़ कुत्ता बिल्ली, ये बच्चे कैसी सुन पाते हैं? अल्ट्रासोनिक भी सुन लेते हैं, यानी कि इन्हें बच्चे भूकंप भूकंप की भी पहले ही पता चल पाती है। तो ये पूछ रहा है पराश्रव्य तरंगें 20 हर्ट्ज से अधिक, 20 से 20,000 हर्ट्ज, 20,000 से भी ज्यादा, तो पराश्रव्य तरंगों की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बच्चे सी ऑप्शन होगा, 20,000 हर्ट्ज से भी ज्यादा होती है। बात क्लियर? आगे बात करें बच्चे अगले प्रश्न का। आगे बात करूं, ये कह रहा है डेंगू किसके कारण होता है? डेंगू बेटा किसके कारण होता है, बताओ जल्दी से। देखो भाई डेंगू का जो वायरस होता है, वायरस बच्चे, डेंगू का जो वायरस होता है उसे बोलते हैं N E N V one. इसमें चार प्रकार के होते हैं, we second भी होता है N E N V second, N E N V third और N E N V fourth. ये चार प्रकार का होता है। हालांकि इसके वायरस के बारे में कभी एग्जाम में नहीं पूछा गया है।
अगर मैं बात करूं बच्चे तो डेंगू किसके कारण होता है? विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है। इसमें मैं बात करूं बच्चे कौन फैलाता है इसे, तो एंडीज मच्छर के बारे में आपने सुना होगा, ये भी फीमेल मच्छर होती है। यहां बच्चे फीमेलों ने ही ज्यादातर फीमेल मच्छर ही काटते हैं बच्चे, पुरुष मच्छर तो बेचारा बहुत सीधा होता है, वो कहां काटेगा। तो एंडीज मच्छर जो होता है बच्चे, मच्छरी कह सकते हो इसे, मच्छर की वाइफ है बेटा ये, ठीक है ना, एंडीज मच्छर के कारण फैलता है। और इसमें बच्चे हमारे कौन सा ऑर्गन प्रभावित होता है, तो हमारा लीवर, हमारा लीवर और हमारे लंग्स बच्चे, और साथ में हमें बुखार बुखार, बदन दर्द, ये इसके सिम्टम्स होते हैं। बहुत बढ़िया बेटा। मादा एनाफिलीज से मलेरिया फैलता है, एंडीज मच्छर डेंगू को फैलाता है, आता तीनों में बुखार। देखो मलेरिया होता है प्रोटोजोआ के कारण, टाइफाइड जो होता है जिसे हम बच्चे हड्डी तोड़ बुखार भी कह देते हैं, ठीक है ना, तो ये जो होता है टाइफाइड, टाइफाइड जो होता है बेटा वो आपका होता है किसके, बैक्टीरिया के कारण, वो दूषित भोजन और जल से फैलता है टाइफाइड। ये बच्चे ये भी डेंगू भी एक बुखार ही है, इसमें बुखार आता है, आंख नाक कान से खून निकलने लगता है, यानी कि बच्चे इसमें क्या होता है, प्लेटलेट्स गिर जाती हैं, प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं डेंगू के अंदर। और प्लेटलेट्स क्या बनाती हैं आपकी, ये बनाती हैं आपके बच्चे हमारी बॉडी के अंदर प्लेटलेट्स का काम होता है ब्लड क्लॉटिंग करना, रक्त का थक्का जमाना। जब भी आपने देखा होगा कि भैया रक्त का थक्का जमाने का काम है इनका, जब भी डेंगू हुआ है किसी को तो प्लेटलेट्स गिर जाती हैं और वो कहते हैं भाई मेरी प्लेटलेट्स बहुत कम हो गई हैं। और जब भी प्लेटलेट्स गिरे ना तो उसका कुछ घरेलू उपचार, जैसे पपीते के पत्ते का अर्क दिया जाना चाहिए, कीवी फल खाना चाहिए उन्हें, बकरी का दूध भी बताया जाता है। तो ये उपचार के तौर पे यहां से भी क्वेश्चन पूछा गया है। ये कह रहा है सांख्यिकीय दिवस कब मनाया जाता है, सांख्यिकी दिवस तो बताएंगे स्टेटिस्टिक्स डे जिसे बोलते हैं, सांख्यिकी दिवस कब मनाते हैं, तो एक बार सभी बच्चे आंसर करेंगे सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है। यहां मैं बात करूं बच्चे 27 जून को जो दिन मनाया जाता है उसे बोलते हैं एमएसएमई डे, जो आपके स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए है। MSME day, MSME day कब मनाया जाता है बच्चे, तो ध्यान रखिएगा 27 जून को। 30 जून को मनाया जाता है क्षुद्र ग्रह दिवस, क्षुद्र ग्रह बोलते हैं एस्टेरॉइड को, तो भैया क्षुद्र ग्रह दिवस, क्षुद्र ग्रह दिवस मनाते हैं, कब मनाते हैं बच्चे आपका, तो आंसर आ जाना चाहिए आपका 30 जून को। क्षुद्र ग्रह एस्टेरॉइड्स मंगल और बृहस्पति की कक्षा के बीच में परिक्रमा करते हैं। 29 जून को मनाया जाता है सांख्यिकीय दिवस। और साथ के साथ कुछ और दिवस की बात करूं जून महीने के, तो 5 जून को बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, पर्यावरण दिवस, पर्यावरण दिवस, पर्यावरण दिवस बच्चे। 8 जून को बच्चे महासागर, विश्व महासागर दिवस, महासागरों का डे है, महासागर दिवस मनाया जाता है। और बच्चे यहीं पर 21 जून को योगा दिवस भी मनाते हैं, योगा। और बच्चे 14 दिवस को, 14 जून को, 14 जून को एक इंपॉर्टेंट डे है जिसका नाम है रक्तदान दिवस, विश्व रक्तदान। आपको रक्तदान करना चाहिए, ब्लड डोनेट करना चाहिए, तो रक्तदान दिवस, पर्यावरण दिवस इंपॉर्टेंट है सारे के सारे।
ये कह रहा है विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो बताएंगे एक बार सभी प्यारे बच्चे, अभी की बात है ये, 15 से 17 फरवरी के बीच, 15 से 17 फरवरी के बीच विदेश मंत्री एस जयशंकर कहां थे? फिजी के अंदर। कनाडा बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे, जो कि गलत है। कहां थे बच्चे? फिजी के अंदर थे, फिजी के अंदर। और फिजी की राजधानी क्या है बच्चे? सुवा। तो फिजी की राजधानी सुवा के अंदर ही यहीं पर 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन का भी आयोजन किया गया था। विश्व हिंदी सम्मेलन को अटेंड करने गए थे ये यहाँ पे। तो ये सोचे कि और दो चार काम कर लूं, तो विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ है 12वां, वो भी फिजी के अंदर हुआ है बेटा। और यहीं पर बच्चे सुवा के अंदर इंडियन हाउस में, इंडियन हाउस के अंदर, फिजा की, फिजी की राजधानी सुवा के इंडियन हाउस के अंदर यहीं पर बेटा सरदार वल्लभ भाई पटेल, भारत के एकता के प्रतीक, इसकी स्थापना की है। इनकी मूर्ति का बच्चे अनावरण किया है, पर्दा वर्दा हटाया होगा, ठीक है ना। तो ध्यान रखना है सुवा, बेटा सुआ नहीं है, सुआ तो वो होता है सुई का बड़ा भैया, जैसे चुबो देते हैं किसी को, आपने चुबोया होगा कभी, ठीक है ना, तो वो होता है सुआ। तो बात क्लियर है। आगे बात करें बच्चे तो यहां की मुद्रा क्या है फिजी की? डॉलर है बेटा, ध्यान रखिए, डॉलर ही यहां की करेंसी है फिजी की, डॉलर करेंसी है। आगे बात करूं, ये कह रहा है फिल्म निदेशक और अभिनेता के, के फिल्म अभिनेता के विश्वनाथ का हाल ही में निधन हो गया। के विश्वनाथ बेटा आंध्र प्रदेश के थे। कहां के थे? आंध्र प्रदेश के। बहुत ही फेमस माने जाते हैं डायरेक्टर आपके, ठीक है ना भाई। तो भैया अभिनेता भी रहे और डायरेक्टर भी रहे, एक्टर भी और डायरेक्टर भी। निधन हो गया है। उन्हें किस वर्ष का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला था? चलो भाई बहुत अच्छे, बहुत सारे बच्चों का आंसर आना स्टार्ट हो गया है। तो अगर मैं यहां बात करूं बच्चे, 2 फरवरी 2023 में इनका निधन हुआ है। 2 फरवरी 2023 में बेटा इनका निधन हुआ है। 2016 में इन्हें बच्चे 2016 में 48वां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया था, जो सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है। और 1992 में इन्हें बच्चे पद्म श्री से भी सम्मानित किया गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। तो 2016 में मिला था इन्हें 48वां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट। आगे बात करें अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है बच्चे आपसे, BAFTA, BAFTA awards, British Academy of Film and Television Award, इसकी फुल फॉर्म होती है बाफ्टा की, British Academy of Film and Television Award, Britain के द्वारा दिए जाते हैं बाफ्टा, ठीक है ना, सिनेमा के क्षेत्र में ही बाफ्टा। तो बाफ्टा अवार्ड बेटा ये कह रहा है कि भाई इनकी स्थापना कब हुई है बाफ्टा की?
बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है। अगर मैं बात करूं बेटा बाफ्टा की, तो बाफ्टा की स्थापना हुई थी बच्चे उनतीस मई, उनतीस मई उन्नीस सौ उनचास में, 1949 में स्टार्ट किया गया था, ब्रिटेन के द्वारा दिए जाते हैं। और बच्चे छिहत्तरवें बाफ्टा पुरस्कार का वितरण जो किया गया है वो 2023 में किया गया है, छिहत्तरवें, सेवेंटी सिक्सवें। अगर मैं बात करूं यहां पर बच्चे बेस्ट एक्टर का अवार्ड जो मिला है, बेस्ट एक्टर का बाफ्टा में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है बच्चे ऑस्टिन बटलर, ऑस्टिन बटलर को दिया गया है प्यारे बच्चे, ऑस्टिन बटलर। तो ध्यान रखिएगा कब हुई थी स्थापना, तो उन्नीस सौ चौवन नहीं उन्नीस सौ उनचास होगा, 1949 में इनकी स्थापना हुई थी। आगे बात करूं अगले प्रश्न की, हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकेदमी पुरस्कार 2022 के विजेता कौन है? तो आप सभी जानते हैं बेहतर तरीके से कि बच्चे अगर मैं बात करूं उन्नीस सौ चौवन के अंदर 1954 में, यहां चौवन पीछे बता रहे थे आप, साहित्य अकेदमी पुरस्कार की स्थापना हुई। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना कब हुई? तो याद रखिएगा बेटा उन्नीस सौ चौवन में। यानी कि कितनी भाषाओं में, तो बाईस राजभाषा और हिंदी इंग्लिश टोटल मिला के चौबीस भाषाओं में यह पुरस्कार दिया जाता है। इसमें दी जाने वाली कुल रकम बेटा पहले प्रारंभ में उन्नीस सौ चौवन में केवल पांच हजार रुपए दिए जाते थे, जिसे दो हज़ार दस में बढ़ाकर बेटा एक लाख रुपया कर दिया गया। एक लाख रुपए दिए जाते हैं वर्तमान में इसमें, ठीक है ना। इंग्लिश की क्लास स्टार्ट होगी बेटा, एक मिनट तो लगेगी। अब लास्ट ही तो क्वेश्चन है, अब कैसे सुनूं मैं तुम्हारी, तुम मेरी भी तो सुन लो। अब लास्ट क्वेश्चन छोड़ दूं क्या? नहीं बच्चे, लास्ट क्वेश्चन और है, उसे निपटा लो। और अगर मैं बात करूं बच्चे यहां आपसे, तुमड़ी के शब्द के लिए किसे बद्री नारायण को हिंदी में दिया गया। इनकी रचना क्या थी? कविता संग्रह था तुमड़ी के शब्द। तुमड़ी के शब्द इनकी जो कविता थी, इसके लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। इंग्लिश में जो ये पुरस्कार मिला है बच्चे अनुराधा राय को दिया गया है। अनुराधा राय को अंग्रेजी के लिए अनुराधा राय को दिया गया है, ये भी बात ध्यान रखनी है। अंग्रेजी में अनुराधा राय, हिंदी में बद्री नारायण। आगे बात करूं अगला क्वेश्चन जो कि होमवर्क के लिए होता है आपका, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताता है। हुरॉन ग्लोबल पाँच सौ मूल्यवान कंपनियों की सूची में दो हज़ार बाईस के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी रही है? तो भारत की आपको बतानी है, दुनिया की विश्व की सबसे मूल्यवान कंपनी जो इसने शामिल की है वो बच्चे एप्पल है, आईफोन जो बनाती है एप्पल, सेब बेटा, ये मैंने बता दिया है। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे। देखो भाई चीजें सीखने को मिलती हैं तो कई बार ऐसा है दो एक आध मिनट आगे पीछे भी हो जाता है, इतना घबरा मत जाया करो, आपके लिए तो सब कुछ हो रहा है। अगर क्लास अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कीजिएगा, अपना स्कोर जरूर शेयर किया करो कमेंट सेक्शन के अंदर। यहां आपका स्कोर क्या आया है, मुझे लगना चाहिए कि क्वेश्चन का आप धीरे धीरे सीख रहे हो, कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, कितने क्वेश्चन आप करेक्ट कर पा रहे हो। पच्चीस में से पच्चीस बता रहे हैं एक तो भाई साहब, ओ भैया पच्चीस में से पच्चीस नहीं हो सकते, ठीक छह गलत हुआ है।
मजा आया, मजा आया, मजा आना चाहिए। सात ठीक हुए बस, कोई दिक्कत नहीं बेटा, पढ़ो डेली पढ़ो। इक्कीस, ओ हो हो, चलो बहुत अच्छे। अपना अपना स्कोर सभी प्यारे बच्चे शेयर कीजिएगा और क्लास को जरूर लीजिएगा, कंपलसरी जीवन में डाल दो इसे, तो ये क्लास बहुत फायदा पहुंचाएगी। किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो आप तो बेटा फायदा इसमें पूरा पूरा मिलेगा आपको। Love you, take care, bye bye. बहुत सारा प्यार आप सभी के लिए। जय हिंद बच्चे। आज की क्लास यहीं तक। क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा बच्चे।